हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे क्या हम हमारे Dog को आलू दे सकते हैं, यानी can eat Dog potato. तो इसका आंसर रहेगा हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने Dog को potato दे सकते हो, लेकिन क्यों दे सकते हो और किस तरह देना है कंप्लीटली इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर तो आपको पता चल ही गया होगा कि हाँ हम हमारे Dog को आलू दे सकते हैं, लेकिन वो जो आलू है वो कुक्ड होना चाहिए, यानी वेल बॉइल्ड होना चाहिए, या हम जिसको बनाते हैं ना जो उबाल देते हैं वैसा होना चाहिए। अब क्यों होना चाहिए स्पेशली ये भी देख लो, जो रो जो आलू होता है, potato जो होता है, उसके अंदर एक कंपाउंड पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं सोलानिन, जो कि कुछ Dog के लिए टॉक्सिक प्रूफ होता है और आपके Dog की बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी जनरेट करता है या वो पॉइजन का एक काम करता है। तो इसलिए आपको जो कच्चा जो आलू होता है ना वो आपको बिल्कुल नहीं देना है। जो आप आलू अपने Dog को दोगे आपको वो देना है बॉइल्ड या वेल हम बोल सकते हैं कुक्ड होना चाहिए। और स्पेशली एक बात ये भी ध्यान देनी है, जो आप वो कुक्ड जो आलू अपने Dog को दे रहे हो ना उसके अंदर किसी भी तरह का कोई भी प्रिजर्वेटिव या कुछ भी ऐसा इंग्रेडिएंट वगैरह ऐड नहीं करना। जैसे हम बोलते हैं ना कोई मसाले वगैरह ऐड कर देते हैं टेस्ट के लिए, एक्सेसिव साल्ट डाल देते हैं या मिर्च वगैरह ऐड कर देते हैं या और भी बहुत सारे मसाले जाते हैं मार्केट के अंदर ताकि उसको एक अच्छा एक टेस्ट बना के हम दे दे और हमारा Dog इजीली खा ले। ऐसा आपको नहीं करना है। आप आलू दो लेकिन वो वेल बॉइल्ड होना चाहिए और कुक्ड होना चाहिए। स्पेशली अगर मैं बात करता हूं potato की, तो जो potato जो होता है उसको हम कुक्ड करेंगे तो कुक्ड करने से क्या होता है, जो सोलानिन जो कंपाउंड है potato के अंदर जो रो जो होता है उसका लेवल रिड्यूस हो जाता है। अब उसका लेवल रिड्यूस होगा तो आपके बॉडी के लिए हार्मफुल बिल्कुल भी नहीं होने वाला, यानी आपका जो Dog है वो इजीली इसको खा लेगा और अच्छे से खाएगा। और स्पेशली बताऊं आपको पता है potato के अंदर तो एक हाईली रिच सोर्स ऑफ है कार्बोहाइड्रेट का है ये, तो बॉडी के अंदर कार्बोहाइड्रेट की रिक्वायरमेंट्स होती है, हमारी बॉडी के अंदर भी है तो हमारे Dog की बॉडी के अंदर भी है। तो कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा ही असेंशियल होते हैं न्यूट्रिएंट्स हमारे Dog की बॉडी के लिए, तो इसलिए आपको आलू अपने Dog को देना चाहिए। मैं हर वीडियो में आपको ये बताता हूँ, डाइट प्लान के अंदर भी बताता हूँ कि आलू आप अपने Dog की डाइट के अंदर ऐड कर सकते हो, लेकिन आपको कच्चा आलू बिल्कुल भी नहीं देना, उसको कुक्ड करके वेल उसको बेक्ड करके, यानी आप उसको बॉइल्ड कर सकते हो, फिर उसके बाद में ही आपको अपने Dog को वो देना है। आप इसको डेली भी दे सकते हो, ऐसा नहीं है कि इसको आप अल्टरनेटिवली दो, डेली भी दे सकते हो। डाइट के अंदर ऐड कीजिए, आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, आपका Dog हैवी हो जाएगा, हैवी बोन हो जाएगी, फेस काफी ब्रॉड होना स्टार्ट हो जाएगा अगर आप उसको अच्छे एक अमाउंट में potato खिलाते जा रहे हो। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों आपको एक्सेसिव अमाउंट में कोई भी चीज अपने Dog को नहीं देनी। अगर आप एक्सेसिवली दोगे तो हो सकता है कि उसके कुछ साइड इफेक्ट भी नजर आए, यानी जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट होता है उसके अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं आपको यही गाइड करूंगा, आप आलू दो लेकिन बड़े ही ध्यान से आपको ये देना है। और ध्यान रखना जो आलू के ऊपर जो वो छिलका जो होता है ना उसको आप पहले जरूर निकाल देना, कहीं उसको डायरेक्टली आप बॉयल करके अपने Dog को खिलाना स्टार्ट कर दो। तो मैं आशा करूंगा आपका जो ये छोटा सा एक डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। इसी तरह हमारे चैनल को आप प्यार देते रहिए और हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने अपने अच्छे अच्छे कमेंट करके हमारे वीडियो को वायरल जरूर कीजिए। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।